Hello friends, welcome to my channel mobile repair trick. आज की इस video में हम हमारे UFI लाइट के मॉडिफाइड एडाप्टर वर्जन टू के ऊपर बात करने वाले हैं। देखिए, हम हमारे चैनल के ऊपर मोस्टली उसी टॉपिक के ऊपर video बनाते हैं जो ज़्यादातर यूज़र्स को आती है, मतलब जो मोबाइल रिपेयरिंग के टेक्नीशियन हैं वो जितने भी tool यूज़ करते हैं उनमें जब भी किसी चीज़ के ऊपर प्रॉब्लम आती है और ज़्यादातर जब उसके ऊपर कोई परफेक्ट सॉल्यूशन नहीं होता है, हम उसी टॉपिक के ऊपर video बनाते हैं। और आज की इस video में भी हम आपको ऐसे ही एक हमारे एडाप्टर के ऊपर बताने वाले हैं जिसके ऊपर हमने बहुत ही रिसर्च करने के बाद इस एडाप्टर को हमने बनाया। और जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है कि UFI बॉक्स में samsung में जब isp pinout करके किसी भी फ़ोन को connect करते हैं तो कनेक्टिविटी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। बहुत से लोगों के हैंडसेट उसके अंदर connect ही नहीं होते हैं। उसके उस वजह से हमने बहुत रिसर्च करके एक isp adapter बनाया है जिसको हमने V2 नाम दिया है, और क्योंकि इससे पहले भी हम एक बना चुके हैं। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हमने आपको एक isp adapter के बारे में बताया था। देखिए, आप स्क्रीन पर देखेंगे तो यहाँ पर UFI लाइट का isp adapter है जिसके साथ में इस तरह का isp adapter V2 आता है जो कि UFI बॉक्स का होता है। और आपने देखा होगा कि इन इस tool के अंदर कनेक्टिविटी के बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती थी। किसी भी हैंडसेट को connect करते थे वो connect नहीं होता था। कभी कभार बहुत से हैंडसेट connect हो जाते थे लेकिन फिर डिस्कनेक्ट हो जाते थे, या फिर उसके ऊपर किसी तरह का कुछ भी सॉफ्टवेयर वर्क नहीं हो पाता था। उसके बाद में इस तरह का जो isp adapter आता है UFI बॉक्स का, उसमें भी कुछ लोगों ने मॉडिफिकेशन किया, कभी वर्क करता था कभी वर्क नहीं करता था। देखिए, यहाँ पर पीछे इस तरह का रेजिस्टेंस होता था जिसको निकाल करके डायरेक्ट कर दिया जाता था, तब कुछ कुछ हैंडसेट connect होने लगते थे लेकिन सारे हैंडसेट connect नहीं होते थे। उसके बाद देखिए, हमने इस तरह का एक modified isp adapter बनाया था जिसके अंदर हमने कुछ कंपोनेंट्स लगाए थे और इस isp adapter की मदद से isp tool के अंदर Oppo, Realme, Vivo, Xiaomi जैसे हैंडसेट connect होने लगे थे। जिन भी हैंडसेट के USB केबल लगाने पर VCC और VCC Q पर वोल्टेज आते थे, तब हमारा ये isp adapter उस फ़ोन को तीन या चार जंपर मैंने डेटा ज़ीरो, CMD, CL के ग्राउंड या ग्राउंड नहीं भी लगाते थे, डेटा ज़ीरो, CMD, CL के तीन जंपर लगाते थे, USB केबल लगाते थे और फ़ोन connect हो जाता था। देखिए, यहाँ पर ओरिजिनल एडाप्टर है और यहाँ पर हमारा modified isp adapter है जो कि इस tool में बहुत ही अच्छे से वर्क करता था। देखिए, इस तरह से इस UFI light isp tool के अंदर जब हम ये मॉडिफाइड एडाप्टर को लगाते थे तो इसके अंदर Realme, Oppo, Vivo, Xiaomi और बहुत सारे चाइनीज़ हैंडसेट इसके अंदर ईजिली connect होते थे और ईजिली इसके अंदर अनलॉकिंग हो जाती थी। लेकिन बहुत से यूज़र्स को samsung के हैंडसेट connect करने में प्रॉब्लम आती थी। हमारे बहुत सारे वीडियोस के ऊपर हमारे व्यूअर्स के कमेंट आते थे कि सर हमें यूएफआई बॉक्स के अंदर samsung के फ़ोन को isp से connect करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, उसके ऊपर कोई सॉल्यूशन दीजिए। देखिए, हमने बहुत रिसर्च करने के बाद इस तरह का एक isp adapter बनाया है, जो कि ये देखिए यहाँ पर आपके सामने है। इससे पहले हमने ये वाला isp adapter बनाया था, अब हमने एक isp adapter ऐसा बनाया है जिसके अंदर Realme, Oppo, Vivo ये हैंडसेट तो connect होंगे ही होंगे, साथ में samsung के हैंडसेट भी 101% इसके अंदर connect होंगे। और हमने इसके ऊपर बहुत रिसर्च किया, बहुत सारे हैंडसेट के ऊपर हमने इसको टेस्ट किया, उसके बाद में हमने इसको बनाया। देखिए, हमारा पहले वाला जो isp adapter था उसके अंदर हमने ओनली 4 पॉइंट्स दिए थे, डेटा 0, CMD, CL के ग्राउंड। लेकिन कुछ हैंडसेट के अंदर VCCQ या VCC भी साथ में जंपर करना होता था। लेकिन हम हमारी हर वीडियो में कहते थे कि आप VCC और VCCQ को यूज़ ना करें क्योंकि वो थोड़ा रिस्की होता है। लेकिन उसके बाद भी कुछ कुछ हैंडसेट ऐसे होते हैं जिनके अंदर VCCQ देना पड़ता है, तो उस वजह से हमने जो इसका अभी नेक्स्ट एडाप्टर बनाया है हमारा, उसके अंदर हमने हर चीज़ को ध्यान में रखते हुए और बहुत सारे रिसर्च के बाद, जैसा कि मैंने बताया, हमने इसे बहुत सारे हैंडसेट पर टेस्ट किया है और इसको हमने लगभग 2 महीने पहले ही बना लिया था। लेकिन इन 2 महीने के अंदर हमने कम से कम इनके ऊपर 100 से ज़्यादा हैंडसेट के ऊपर और हमारी अलग अलग शॉप और हमारे जितने भी टीम मेंबर्स हैं उन सभी लोगों ने इसको अलग अलग मॉडलों पर टेस्ट किया और लगभग लगभग ये हर जगह इसका सक्सेस रिजल्ट 90 टू 99% इसने सक्सेस रिजल्ट हमें पॉजिटिव दिया है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ कि जब भी आपको कभी किसी फ़ोन को connect करने में इशू आता है या CMD का एरर आता है या आपका फ़ोन connect नहीं होता है, तो इस एडाप्टर को यूज़ कीजिए, क्योंकि इसमें हमने बहुत सारी ऐसी चीज़ों को इसके अंदर ऐड किया है और मॉडिफाई किया है उन हैंडसेट को ध्यान में रखते हुए। देखिए, इसके यूज़ के ऊपर पर्टिकुलर हम एक वीडियो और अलग से बनाएंगे जिसके अंदर हम इसको पूरा यूज़ करना बताएंगे। अभी मैं शॉर्ट में आपको इसमें बता देता हूँ, क्योंकि हम लाइव वीडियो भी बनाएंगे तब ज़्यादा अच्छा रहेगा, जब हम आपको किसी samsung के हैंडसेट को और इसके साथ में 2-3 और हैंडसेट को इस एक ही isp adapter के ऊपर यूएफआई बॉक्स और यूएफआई लाइट isp दोनों के ऊपर हम टेस्ट करके बताएंगे। तो देखिए, इसमें मैं आपको शॉर्ट में भी इसके बारे में डिटेल बताता हूँ कि हमने जो ये अभी V2 adapter बनाया है, इसको हमने इस तरह से डिज़ाइन किया है कि हमने पहले जो model easily Oppo, Vivo, Realme, UFI Lite में connect हो जाते थे, इस एडाप्टर के लगाने के बाद V1, देखिए जो पहला हमारा एडाप्टर था, उसके बाद जो हमने ये वाला बनाया, इसके अंदर हमने कुछ स्विच ऐड किए हैं। जब किसी तरह से कोई हैंडसेट connect नहीं होता है तो ये अलग-अलग स्विचों को ऑन करके और उनकी जो खामियां होती है, जो जिस वजह से हैंडसेट connect नहीं हो पाता है, वो इस सर्किट के थ्रू दूर हो जाती है और अपना हैंडसेट connect हो जाता है। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे इसके अंदर 4 स्विच लगे हुए हैं जो कि अलग-अलग टाइम पर हमें ऑन करना होता है। और जैसा कि मैंने बताया कि इसको यूज़ करने के लिए पर्टिकुलर हम एक अलग वीडियो बनाएंगे जिसके अंदर हम samsung के, रियलमी, ओप्पो के और बहुत सारे अलग-अलग ब्रांड के फ़ोन को हम इसके अंदर connect करके बताएंगे।
और देखिए, जैसा कि मैंने अभी ये भी बताया आपको कि हम हमारे चैनल पे जो भी video डालते हैं वो उन्हीं टॉपिक पर डालते हैं जिस पर ज़्यादातर यूज़र्स को प्रॉब्लम आ रही है, हमारे व्यूअर्स को प्रॉब्लम आ रही है और मोबाइल रिपेयरिंग के टेक्नीशियन का काम करने वाले जितने भी शॉपकीपर्स और टेक्नीशियंस हैं, हम उन लोगों की हेल्प करने के लिए उन्हीं टॉपिक ऊपर video बनाते हैं जिससे सबसे ज़्यादा लोगों को और टेक्नीशियंस को परेशानी हो रही है। तो देखिए, जैसे कि हमारा पहले का जो isp adapter था वो Realme, Oppo, Vivo, Xiaomi पर 101% वर्किंग था। ऐसा ही हमारा ये वर्जन 2 वाला जो isp adapter हमने अभी बनाया है, ये Oppo, Realme, Xiaomi, Chinese phone के अलावा samsung के फ़ोन के ऊपर भी 101% टेस्टेड है। और इस स्विच से किस तरह से हम उन खामियों को दूर कर सकते हैं जो यूएफआई बॉक्स में कनेक्टिविटी में आती है, उसके बारे में हम बाद में video बनाएंगे। आप चाहें तो इस UFI light ISP adapter version 2 को परचेस कर सकते हैं। आपको स्क्रीन पर हमारा WhatsApp नंबर दिखेगा और हमारी वेबसाइट भी जो है 2 दिन में लॉन्च होने वाली है। तो इस video के अपलोड होने के 2 दिन बाद इसकी परचेजिंग लिंक आपको वेबसाइट्स के थ्रू इसमें हम शेयर कर देंगे। मतलब जो परचेजिंग लिंक है हमारी वेबसाइट की, ऑनलाइन जो लिंक रहेगी इसको परचेस करने की, वो लिंक इसमें हम अपडेट कर देंगे। और स्क्रीन पर आपको WhatsApp का हमारा नंबर दिखेगा, जिसके, जिस नंबर से आप WhatsApp पर हमें कांटेक्ट करके इस isp adapter को परचेस कर सकते हैं। और देखिए, हमारा video आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह के प्रॉब्लम सॉल्विंग video हम बनाते रहते हैं, नॉलेजेबल video हमारे व्यूअर्स के लिए बनाते रहते हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thanks for watching.